हलो फ्रेंड्स वैलकम टू दी चैनल आज का टॉपिक है स्ट्रेप्टो को का स्पायोजन जो के माइक्रोबायलजी के वेक्टेरियोलजी योनिट से हमने लिया है और यह बहुत इंपोर्टन टॉपिक है और इससे कई सारे क्वेशन भी आते हैं ठीक है तो स्टार्ट करते है स्ट्रेप्टो को स्पायोजन है वो फैंथो जैनिक है और कौन से ग्रूप से आताई बीटा ही मुलेटिक ग्रूप साइज पॉइंट होता है उन में कैपस्यूल होता था पॉइंट होता है इनके टाइप्स होंगे मतलब ही तरीके मिलते होंगे ने कैपस्यूल भी मिलता है तो वो कौन कौन से strain है B, C, D ठीक है तो ग्रूप B और D में कैसा capsule मिलता है polysaccharide capsule मिलता है ग्रूप C में कैसा capsule मिलता है hyaluronic acid capsule मिलता है second है इसके virulence factor और pathogenicity देखते हैं तो virulence factor में हम इसकी पहले cell wall मतलब हम तीन तीन टाइप पढ़ेंगे मतलब virulence factor जो है उसमें हम देखेंगे cell wall, toxin और enzymes cell wall में किस तरीके की virulence मिलता है तो इसमें हम सबसे पहले cell wall देखेंगे तो cell wall में तीन टाइप की layer होंगी वहाँ पर तीन layer मिलेंगी ठीक peptidoglycan layer जो की inner layer होगी middle layer होगी और outer layer होगी ठीक peptidoglycan layer जो होगी वह रिजिटिटी प्रोवाइड करेगी induced inflammatory response और induced thermolytic activity जब यह human की body में जाएगा तो वहाँ पर thrombosis या clotting नहीं होने देगा जो की वेक्टिरिया के favor में ही होगी middle layer जो होती है carbohydrate antigen की बनी होई होती है और outer layer जो है प्रोटीन और lipoticoic acid की बनी होगी जो की वह help करेगी addigen में प्रोटीन antigen मिलते हैं इसमें जिसको हम जो की naming हुई है उसकी MTR से कितने टाइप के प्रोटीन antigen मिलते हैं तीन टाइप के M protein M protein T protein और R protein M protein जो है acid और heat stable है trypsyn libylle है in inhibit phagocytosis by inhibiting optionization phagocytosis को inhibit करता है यह और जिससे की है ना जो हमारी जिससे की वेक्टिरिया किल ना हो सके ठीक है अगर M protein के against antibody बनती है तो वह protective in nature मतलब हो हमारी body के protective होंगी और इना promote करेंगी phagocytosis को अब हम देखते हैं M protein M protein को दो class में part दो class में divide किया गया है class 1 और class 2 जो antibody बनती है class 1 के against तो वह responsible होती है pathogenesis of rheumatic fever rheumatic fever हम आगे पढ़ेंगे ठीक है T protein अगर हम T protein देखते हैं acid acid और heat level होता है और trypsin stable होता है जस टुल्टा होता है M protein के R protein express infused strain यह हमें कुछी strains में दिखता है कुछी टाइप में दिखता है capsule जो है वह inhibit phagocytosis phagocytosis को inhibit करेगा और यह बना हुआ होता है hyaluronic acid का second हम देखते है toxins toxins में दो टाइप के होता है Hemolysin toxin और SPE toxins step to google pyogenic exotoxin Hemolysin जो है step to license O और step to license S ठीक है दो टाइप का होता है Hemolysin जो होगा उसमें दो टाइप का मिलता है और Hemolysin क्या करता है हीमो मतलब RBC license मतलब license RBC की membrane को license करता है मतलब तोड़ता है degrade करता है तो यह जो step to license O और step to license S है उसमें हम difference देख लेते हैं उसी से हम इसके सारे character को discuss कर लेंगे जो step to license O है वह लिबाइल होता है मतलब इसी की वज़े से इसको नाम दिया गया है oxygen libyl होगा यह तो oxygen libyl की वज़े से हमने इसको O name दे दिया है step to license S यह serum soluble होता है जिसकी वज़े से हमने इसको name दिया है तो हम पहले एके करके पढ़ लेता है फिर उसके ही उसके ही उल्टे S के हैं ठीक है तो oxygen libyl हीट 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 लेवाइल होते हैं और हीमोलाइसस इसमें दिखती है deep colonies में हमें हीमोलाइसस दिखेगी strongly antigenic होते हैं anti streptolysin O antibodies होती है वह इसमें increase हो जाती है मतलब जो streptococcal infections होंगे उसमें यह हमें anti streptococcal antibodies हमें वहाँ पर दिखेंगी streptococcal O जो है वो similar है titanolacin of clostridium titanide pneumolycin of streptococcal pneumonide मतलब यह है कि जो भी toxin secret करता है यह उसी की तरह काम करता है जो streptococcal o है streptococcal oxygen stable serum soluble है जिसके वैसे हमने इसको S name दिया है hemolysis इसमें दिखती है कहां पर surface of the blood अगार इसमें deep colonies में दिखती है इसमें surface पर दिखती है non antigenic है और इस serological diagnosis में इसका कोई रोल नहीं है SP toxin देख लेता है स्ट्राइब्टो कल स्ट्राइब्टो कल स्ट्राइब्टो कल पैर टाइइणिक एक्जि का तोक्सिज ठीक यूजेनिक है यह पार्योक्जणिवियन नहीं है नहीं है ठीकिजान इनधिशन कर्स स्काश clashid면 م्anz Just और यहengoly क होता है और यह dhirt Wow को α में मतलब इमेनो सप्रेशन करता है यह और इंक्रीज सेंसेटिविटी ओफ होस्ट टू स्टेप्टोकोस टॉक्सिन थार्ड है इसका इंजाइम इसमें इंजाइम होते हैं स्टेप्टोकाइनेज डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिएज हाइलिरॉनिडेज प्रोटीनेज और ए ऐसका इसका फंक्षिन क्या है फाइबनोलािटिक एक्टिविटी गरना मतलब यह फाइब रिंज को तोड़ता है दीग्रेट करता है तो जिसकी वजग से चल्डी जलदी फहलेगा ठीक है और क्या है डियॉक्सिराइबो न्यूक्लिय सेप्स्दका डूसरा नाम है इसका द कर दिता है ठीक है डी आने का डी पॉलीमराइऻेशन हो जाएगा मतल Wirtschaft करेगा जिए इस Chicago VII Lab अधिफील टॉट करेगा और यह एंटीझनीग होता है एंटीचेजिज enfin ओंधिएर फंड आंफेक्शनिक सब्सक्राइब कि लीखिछाएव कि बाद इसके सल यांटिवाड़ी बननेAmदяти है अब हम देखते हैं क्लेखाइब फीचर क्लेषाइब में 2 ताइप के गर्णा करता है सपुरे टेवियन और नॉन supurative, supurative मतलब pulse forming, non-supurative मतलब non-pulse forming, इसमें pulse बनता है, इसमें pulse नहीं बनता, supurative के देख लेते हैं diseases, तो supurative infection क्या क्या करता है, respiratory infection करेगा वो, जिसमें pharyngitis या sore throat हो जाएगा, pneumonia, impyma हो जाएगा, ठीक है, इसके न और soft tissue infection भी करता है, जिसमें impetigo होता है, और cellulitis होता है, deep soft tissue infection होगा, necrotizing fasciitis और toxic shock syndrome होगा, ठीक है, इसमें scarlet fever भी होगा, ये deep soft tissue infection होते हैं, vectoremia में TSS, मतलब toxic shock syndrome, osteomolitis और meningitis होगा, non-supurative infection में हम देख लेते हैं, acute rheumatic fever, acute gromarylo-nephritis और reactive arthritis, इनके बारे में हमें थोड़ा-थोड़ा, अगर हम clinical feature कर रहे हैं, तो हमें इसका थोड़ा-थोड़ा लिखना पड़ेगा, ठीक है, तो ये जो हम इसके बारे में थोड़ा-थोड़ा देखेंगे सब, तो ये जो है हम next part में discuss करेंगे, तो आप next part को भी देखना, तभी ये topic पूरा हो जाएगा, जिसमें lab diagnosis भी है, ठीक है, तो thank you for watching the lecture, wait for the part 2, thank you.